नमस्कार मैं हो ससी आये जर्गां की टॉप 25 पर्मोख खबर जानते हैं संक्रमन को देखते हुए सरकार ने किया अगा देश में कुरोना वायरस संक्रमन की थिती बहुत से बत्तर होती जा रहे हैं इन राजों में तेजी से कुरोना के मामले को देखते हुए केंद्री शासित परदेशों के मुक्त चिवो और परशासको को पत्र लिखकर कोबी-19 इस्थिती के मद नजाजीला अस्तर पर अवस्य करवाई करने का सुछाओ दिया है बतादे पत्र में केंद्रे ने राजियों से कहा है कि अपने यहां लोगों को कुरोना के गाईलाइन पारण करने के लिए जागरूप करे और जो नहीं मानते हैं उनके खिलाब सकती करे जारखन में तेज से पच्छुआ हवा के साथ बढ़े तापमान ने लोगों को गर्मी का आसास करा दिया है पतादे मंगलवार को राजिय में सबसे अधिक तापमान डालते गई में रिकोर्ड किया गया कि 30 मार्च को जहां अधिक तापमान में एक से दो डिगरी सेलसेट की बढ़ोतरी हुई है वहीं 31 मार्च और एक अपरेल को इसमें 2 से 3 डिगरी सेलसेट की गिरावर दर्च होने का अनुमान है पर इस दोरान भी राज्य के उतर पच्मी और दाक्षिनी पूर्वी जीलों में हीट वेब चलने की समावना बनी हुई है जैक बोर्ड मैट्रिक परिक्षा के लिए एड्मिट कार जारी जार्खन एकेडमी काउंसिल जैक ने 2021 में होने वाली दास्वी की परिक्षा के लिए एड्मिट कार जारी कर दिया है बतादे एड्मिट कार जैक की वेब साइट पर उपलवद है 2021 की मैट्रिक परिक्षा में सामीर होने वाले अभियार्थियों से कहा गया है कि वे अपने समधित इसकूल से संपर्ख कर एड्मिट कार प्राप्त कर सकते हैं इसके अलावे वे इसकूल प्रवंधन से भी इस बावत संपर्ख कर सकते हैं विद्यार्थि चाहे तो जैक बोट की वेब साइट jack.charkon.gov.in से भी एड्मिट का डाउनलोड कर सकते हैं बतादे चार मई से जैक बोट की दसवी की परिक्षा आविजित की जा रही है इसकूल कोले जाने वाले चात्रों का होगा कुरोना टेस्ट कुरोना की रफ्तार काम करने के लिए राची जिला परसासन ने कोवीड टेस्ट में तेजी लाने की जोजना बनाई है बतादे डिसी के निर्देश पर मंगलवार को बुड़ू SDO उतकर्ष गुपता के अधक्सता में कोवीड नैंटी से समन्दी समिक्षात्मक बैठक होई जिसमें 8 अपरेल तक सभी रेस्टोरेंट, सभी बड़े दुकान वा संस्थान में काम करने वाले करमचारियों को कोवीड टेस्ट कराने का निदेश दिया गया है साथी जीला सिक्षा अधिक्षक को सरकारी एवं गयर सरकारी स्कूलो तथा कॉलेजों में पढ़ने वाले विद्यार्थियों की टेस्टिंग कराना सुनिश्चित करने को कहा गया है जारखन में 4 अप्रेल से 20 अभयान सुरू हर दिन 5 लाख टिका करन का लगचे केंदर सरकार ने कोरोना टेस्ट बराने के साथ टिका करन भी तेज करने का निदेश दिया है बतादे इसमें 45 बरस जाधिक आयूक के ज्यादा ज्यादा लोगों को वैक्सिन लगाई जाएगी प्रती दिन डेर लाख लोगों को टीका देने का लक्ष रखा गया है इस बार पंचायत अस्तरपटी का करन अभियान चलेगा राम नौमी में जुलूस निकालने पर विचार करेगी सरकार हमन सुरेन सरहुल पुजा में सामिल होने आय मुख्यमंत्री हमन सुरेन ने राम नौमी पर में जुलूस निकालने को लेकर विचार करने की बात कही है उनके इस अस्वासन के बाद राम नौमी महा समीती के सदस्यों में नाया उत्सा पनप गया है बता दे मंगलवार को पैतरिक गाउं नेमरा में मुख्य मंत्री हैमान सुरेन अपने परिजनों के साथ पूजा में सामिल हुए थे इसी दुरान राम गट के राम नौमी महा समीती के नौ सदस्य उनसे मिलने पहुँचे बता दे समीती के सदस्यों ने मुख्य मंत्री को बताया कि मंगला जूलूस निकालने के लिए उन लोगों ने राजेपाल को भी इमेल भेजा था रगुबर्दास घोटाले की जांच कराय हिमन सरकार सर्यूराय सरकारी महकमों में घोटालों को उजागर करने के लिए मसूर जमसेत पूर पूरवी के विधायक सर्यूराय सरकार विधान सभा की कमिटी एसी बी या फिर किसी बारी एजेंसी से पूरे मामले की जांच कराय है आपको बता दे कि राजास अपना दिवस 2016 के आउसर पर इसकूली बच्चों के बीच परभाट फेरी के आउसर पर बापने के लिए पांच कोलो रुपए की टी-सर और 35 लाक रुपए की ट्रोफी की खरीद में अनिमित्ता हुई है जारखन में एक साल में एक लाख तेज सेयर लोग संक्रमीत आज ही के दिन पाला मरीज मिला जारखन में कुरोना का संक्रमन मिलने का एक साल पूरा हो गया है बतादे आची के दिन 31 मार्च को जारखन में कुरोना का पाला मरीज मिला था बतादे पाला मरीर आची के हिंद पीडी में मिलने के बाद यहां लागतार कुरोना का संक्रमन बरता गया भारतिये अमेर्की दमपती ने ज्जार्खन बिहार को दान किये एक और रुपई इन पैसे का इस्तेमाल ज्जार्खन और बिहार में प्रान नमख संस्थान के जर्येश स्वाच सेवा को बेतर बनाने के लिए किया जाएगा जार्खन में 418 नाई संक्रमित की पुष्टी हुई है जो राची से 262 पूर्वी सिमु 34, कोडार्मा 21, गुमला 16, बोकारो 12, गोडा 11, जामतला 10, साइव गई 9, धनबाज 8, देवगर, खोटी लु अर्दागा 6, 6, पच्मी सिमु पलामु 4, 4, रामगर 3, गढवा 2, दुमका 1000 बैग लाते हैं सिम्डेगा से एक-एक मरीज मिले हैं, राची से तीर मरीज की मौथ हुई है, बताएदे जार्खन में कूल मौथ की संक्या 1113 है, वहाई एक्टिव केस की संक्या 2254 है, भारत में तीरपन 1125 नाई केस मिले हैं, भारत में कूल मौथ की संक्या 1,62, 502 है, वह नची जीले में कुरोना संक्रवन के मामले लगातार बढ़ रहा हैं बतादे होली के दिन भी राची में कुरोना के 62 नए मरीज मिले हैं इसके साथ राची में एक्टी मरीजियों की संख्या 1,45 हो गई है पतादे कुरोना के दूसरे लाओर को देखते हुए जीला परसासन एक जूनियर महिला होकी तीन अप्रेल से अगामी तीन अप्रेल से एगारवे निशनल जूनियर महिला होकी चेंपियन का अगाज होगा बता दे इसी के मद्र नजल सिम्डेगा में विभीन राजियों से टीम में पहुचना सुरू हो गई है इधर मंगलवार को सिम्डेगा में हो पूर्वे की कई घटनाव का भी पदाफास हुए है मुख्यमंत्री हमान सुरेन मंगलवार को बाहा पूजा अनुष्ठान में भाग लेने के लिए अपने पैतरी गाउ रामगार जिले के गोला प्रखन अंत्रगट नेमरा गाउ पहुँचे बतादे साम के करीब 4 बजे राची से सडक मायक से नेमरा पहुँचते ही जिला पर सा के अने सदस भी बाहा पूजा में सामिल होने नेमरा गाउ पहुचे जे पीएसी में बेटनारी डॉक्टर के पदो पर भरती जारखन लोग सेवा आयोग ने बेटनारी डॉक्टर के पदो पर भरती के लिए योग योवा एक छुक उमिद्वार से आवेदन अमंत्रित किये हैं इस भरती के लिए उप्यूक्त अभियार्थी जेपीसी के ओफिस्यल वेबसाइट जेपीसी.gov.in पर जाकर ओनलाइन अवेदन कर सकते हैं बतादे अम्तिम्तिती 17 अपरेल 2021 है हजारी बाकी ख्याती प्राप्त राम्नामी को लेकर सांसद वजिला पर सासन आमने सामने आगए हैं पतादे सांसद जेंत सिन्हा ने एक तरफ सरकार की अनुमति मिलने या नहीं मिलने पर भी कोविन प्रोटोकाल का पालन करते हुए सांति पुर्वक जूलूस निकालने की हिदायत दी है और जूलूस नर निकालने को लेकर आदेस भी जारी किया है लोहर्दागा में पर्याटन अस्थलो का होगा विकास उपायुकते लोहर्दागा उपायुकत दिलीप कुमा टोपो की अध्यक्ता में मंगलवार को जिला पर्याटन सर्वधन समीतिक बैठक पर्याटन अस्थल के संचालन यम्राख रखा जीला मुख्याले में जीला पर्याटन केंद्र अस्थापना समयत और बिंदू पर परिचर्चा की गई होली की मस्ती में सराबोर रही विधायक अंबा बारका मुखिदायक हमने में बढ़का काे आक पर परसाद पिछले याज़ और फचले 20-0 हमचते से वहली की मस्ती में डूबकि लगा in पी लगा रहा रहाया बता ददे इस मस्ती में वह याभी भूल कई है कि कुरोना कम है और इसके लिए सरकार ने गाईलाइन भी जारी किया है, सोसल डिस्टेंसिंग भंग न हो, इसके लिए कई इलाकों में जिला परसासन के द्वारा 144 भी लगाया गया था, कहीं भी सरुजनिक कारेकरम का आउजन नहीं होना था, यहां तक की हाल में भी अविजित होने वाले कारेकरमों में, छामता से 50 पिस्दी कौम ही लोगों को आने जाने की जाज़त थी, लेकिन मंगलवार को विधायक अंबापरसाद मस्ती में सरबोर रही, सिता सुरेन ने किसान कर्ज माफी को लेकर किया ट्वीट, जारखन मुक्ती मोर्चा से जामा विधायक सिता सुरेन ने किसानों के रीन माफी में आरही समस्याओ को लेकर मुख्य मंत्री हमन सुरेन का ध्यान आकरिष्ट कराया है, साथी इस मामले को संग्यान में लेकर अवस्य करवाई करने का अगरा किया है, बताद सिता सुरें ने मंगलवार को ट्वीट करका कि राज्य के बोकारों के चास इस्थित पंजाब नेशनल बैंक के सका से रीन लेने वाले किसानों का कर्च अब तक माप नहीं हुए हाई होमगार्ड जवानों का धारना जारी जार्खन्ड होमगार्ड वेल फेयर एस्थित पंजाब नहीं होमगार्ड जवानों का धारना 23 दिन भी जारी रहा धारना अस्थल परमंगलवार को परदेश सचीव दिलिप तिर्की पहुँचे तिर्की ने होमगार्ड जवानों की मांग को सुनने के बाद मुखमंत्री से वारता करने का स्वासन दिया बता दे जार्खन होमगार्ड वेल फेयर एस्थित परदेश कमिटी और जीला सिम्डेगा कमिटी ने परदेश सचीव दिलिप तिर्की का अभार ब्यक्त करते हुए कहा कि वे मुखमंत्री तक हमारे मांगों को पहुचाने का काम करेंगे जार्खन कॉंग्रेश के परदेश अध्यक्स राजे के बीत एवं खाद आपूर्ती मंत्री रामिस्वर उरावने मंगलवार को कहा कि असम के सिल्चर जीले के विभीन बिधान सबाचेत्रों और बराख घाटी में चुनाव परचार के दोरान यह अभास हुआ कि इस बार असम में कंग्रेस गट भंधन की इस्तिति आची है असम में पार्टी के नित्युत में सरकार बननीता है बता दे वे असम के बराख घाटी के पंद्र बिधान सबाचेत्रों में चुनाव परचार कर राची लोटे है सरहुल सोभायात्रा को लेकर आदिवासी संगठन गोलबंद कोविन के बरते मामले को देखते हुए सरकार ने सभी परकार के समोहिक आयोजन वाजूलूस पर रोक लगा दी है हलाकि सरहुल सोभायात्रा को लेकर आदिवासी संगठन गोलबंद हो रहे हैं सरकार वा परसासन पर दबाव बनाने के लिए प्रेसर पॉलिटिक्स भी सुरू हो गई है बता दे उनकी मांग है कि जब कोई तरह के आवयोजन वा सरकारी कारकरम किये जा रहे हैं और रायनेती कारकरम भी किये जा चुके हैं तो बरस में एक बार जन जाते हैं समुदायक महापरव को लेक कर निकाली जाने वाली सोभायात्रा पर रोक क्यों धन्यवाद